Hello friends, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com और आज हम बात करने वाले हैं bank Nifty के बारे में। Bank Nifty को लेकर जितने भी क्वेश्चंस हैं माइंड में वो सारे दूर हो जाएंगे। तो हम यहाँ पर जो bank Nifty की कंपनीज हैं जिनकी मे, मेजर वेटेज है Bank Nifty में, उनको लेकर भी बात करेंगे और टेक्निकल चार्ट पैटर्न्स क्या कहते हैं उसको लेकर भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम एक बार टेक्निकल चार्ट पैटर्न की बात करने लगे निफ्टी की, तो निफ्टी का मैंने यहाँ पर चार्ट ओपन किया हुआ है। अगर आपको ये दो लाइंस याद हो तो मैंने कुछ टाइम पहले एक video बनाई थी जिस video में मैंने बताया था कि वैल्यू बाइंग जोन कौन सा होता है। सो 300 डे मूविंग एवरेज एंड 30 की स्मूथिंग को हमने यूज किया था। So this was under value buying zone. उसके बाद में अभी ये ऊपर गया हुआ है। एनीवेज इसको हम हटा देते हैं। अभी टेक्निकल चार्ट पैटर्न यहाँ पर Bank Nifty का क्या कहता है। Bank Nifty ने सेम लेवल को टच किया था दो बार। फर्स्ट टाइम इसने किया था लास्ट ईयर अक्टूबर में और अभी इसने टच किया था 14 सितंबर को। तो अगर हम ध्यान हो तो निफ्टी ने अभी तक वापस से लाइफ टाइम हाई का लेवल टच नहीं किया था। लास्ट मंथ में थोड़ा सा नीचे था, लेकिन Bank Nifty आ, इसको आउट परफॉर्म कर रही है। अगर आप देखोगे तो निफ्टी ने लेवल टच किया था 18,583 को, लेकिन रिसेंटली लास्ट मंथ जो निफ्टी का लेवल टच हुआ था that was 18,111। So bank Nifty is actually out performing the Nifty. और जब कोई एक पर्टिकुलर इंडेक्स किसी मींस ओवरऑल निफ्टी को आउट परफॉर्म करता है तो उसके ऊपर जाने की प्रोबेबिलिटी और भी ज्यादा हो जाती है। और खासतौर से जब जब उसकी अंडरलाइंग कंपनीज वहां पर जो उनकी यहाँ पर रिजल्ट्स हैं, जो नेट प्रॉफिटेबिलिटी है, जो अभी हाल फिलहाल में रिजल्ट्स पोस्ट हुए हैं, अगर वो उस चीज को सपोर्ट करती हो, means fundamentals of these companies जब सपोर्ट करती हो, तो यहाँ पर जो ये टेक्निकल चार्ट पैटर्न है, इस टेक्निकल चार्ट पैटर्न के बारे में मैं काफी बार आपसे बात कर चुका हूं। And this is a cup with handle pattern. अभी यहाँ पर हैंडल पूरा बना नहीं है। काफी ट्रेडर्स इस बात को कहते हैं कि विवेक भाई चार्ट के पूरा बनने से पहले और इसके फर्दर ब्रेकआउट देने से पहले आप जो ये सारी चीजें करते हो, कहीं यहां पर रिस्क तो नहीं होता कि ये वापस से फेल तो नहीं हो जाएगा। देखो, जब हमें रीजंस पता हो कि किस रीजंस के चलते ये चार्ट पैटर्न डेवलप हो रहा है और कितना टाइम यहां पर ये ऑलरेडी स्पेंड कर चुका है, तब हमें डर नहीं लगता और तब ये बात सही भी होती है। तो यहां पर ऐसा नहीं है कि ये यहीं से वापस से फिजल आउट हो जाएगा, ऐसा कुछ भी रीजन नहीं है। और खासतौर से जब लास्ट वन ईयर ने लास्ट वन ईयर में Bank Nifty ने कुछ भी नहीं किया और निफ्टी ने भी कुछ नहीं किया हो, तो यहां जो एक बार टेक्निकल टारगेट निकल कर आता है वो मैं टेक्निकल टारगेट आपको बताता हूं। हम इसकी पूरी जो डेप्थ है इसको मार्क कर लेते हैं और इस डेप्थ को ऊपर हम प्लॉट करते हैं और प्लॉट करने के बाद में देखते हैं इसका टेक्निकल टारगेट क्या आता है। टेक्निकल टारगेट इज 51,000। अब ये 51,000 एक अच्छा खासा टारगेट है। 51,000 की अगर हम बात करते हैं तो करंट प्राइस से लेकर और 51,000 तक का जो पोटेंशियल अप मूवमेंट है दैट इज 27.23%। अब अगर bank Nifty की मूवमेंट 27.23% है तो जो इसकी अंडरलाइंग कंपनीज हैं, for example HDFC, ICICI bank, Axis bank, Kotak Mahindra bank, SBI, उनमें से हो सकता है कुछ कंपनीज ज्यादा अच्छा परफॉर्म करें और कुछ कंपनीज यहां पर थोड़ा सा कम परफॉर्म करें। लेकिन मैं आपको एक और फिगर थोड़ी सी यहां पर बताना चाहता हूं कि Bank Nifty ने लास्ट फ्यू इयर्स में क्या परफॉर्मेंस दिखाई है। तो अगर हम एक इंडिकेटर लेते हैं, फरवरी 2018 को छोड़ देते हैं, यहां पर सितंबर 18 या फिर आ, हम मार्च 19, ये सारे ही नंबर्स एक बार देख लेते हैं। मार्च 19 से लेकर अब तक Bank Nifty कितना अप गई है, ओनली 26%। और ये कितना टाइम है, this is more than three years, three and half years का ये टाइम पीरियड है। और अगर हम इसको जनवरी 18 से लेने लगे तो जनवरी 18 से लेकर अब तक 45% का यहां पर अप मूवमेंट है। और ये कितना पीरियड है, ये ऑलमोस्ट हमारे सेवन फाइव कितने सेवन ईयर नहीं फाइव ईयर्स हो जाते हैं, ऑलमोस्ट फोर इयर्स एंड नाइन मंथ्स के आसपास के टाइम पीरियड है। अब फाइव इयर्स में अगर Bank Nifty सिर्फ और सिर्फ 45% का अपमूव देती है और खासतौर से जब जब अंडरलाइंग कंपनीज की जो नेट प्रॉफिटेबिलिटी है वो 18-20% के सीएजीआर से यहां पर बढ़ी हो, तो ये सपोर्ट जितना भी यहां पर ग्रोथ है ये इसको जस्टिफाई नहीं करती और यहां से काफी ज्यादा स्पीड से ये ग्रोथ आने की यहां पर पूरी पूरी प्रोबेबिलिटी है। अब बात आती है कि विवेक भाई इसके पहुंचने में कितना टाइम लग सकता है। मेरा मानना यह है कि जो ये 27% का मूवमेंट है ये तो पास्ट में ऐसे ही ड्यू है, उसके बाद फर्दर जो एक साल तक का Bank Nifty की अंडरलाइंग कंपनीज में जो प्रॉफिटेबिलिटी में ग्रोथ होगी उसका इंपैक्ट भी आएगा। यहां से ओवरऑल मेरा मानना है कि 50% की राइज तक अगले एक डेढ़ साल में या फिर दो साल मैक्सिमम ये 60,000 के आसपास तक आराम से चला जाना चाहिए। तो 60,000 के आसपास अगर ये आराम से जाता है, इसका मतलब ये है कि HDFC bank, Kotak bank, Axis bank, ICICI bank, ये सारे ही यहां से बुल रन में रहने चाहिए। अब अगर अंडरलाइंग कंपनीज के एक बार चार्ट पैटर्न्स को हम देखने लगे, फॉर एग्जाम्पल मैंने एसबीआई का यहां पर चार्ट पैटर्न ओपन किया तो एसबीआई को देखने के लिए यहां पर एक प्रॉपर टेक्निकल चार्ट पैटर्न बना हुआ है और यहां से ये ब्रेकआउट भी दे चुका है और आज ये लाइफ टाइम हाई से थोड़ा सा नीचे ही क्लोज हुआ है। मैं इसको बातें करने में यहां पर ये टेक्निकल चार्ट पैटर्न की ड्राइंग गलत हो गई थी, कोई बात नहीं। यहां से तो ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट के बाद में मार्केट के साथ नीचे आया, लेकिन इमीडिएटली इसने बाउंस बैक दिखाया, तो इसका भी टेक्निकल टारगेट ऊपर आता है। अगर हम कोटक महिंद्रा बैंक की बात करने लगे तो कोटक महिंद्रा बैंक में भी यहां पर सेम ही टेक्निकल चार्ट पैटर्न आपको बनते हुए नजर आएगा और जो रेसिस्टेंस है this is the resistance, और ये पूरा बेसिकली सिमेट्रिकल पैटर्न है, इसमें बहुत ज्यादा मूवमेंट मींस हम इसको हेड एंड शोल्डर पैटर्न या रिवर्स हेड एंड शोल्डर या कप विद हैंडल पैटर्न नहीं कह सकते। ये एक रेक्टेंगल पैटर्न है और रेक्टेंगल पैटर्न में भी जो टेक्निकल टारगेट आता है वो एग्जैक्टली सेम तरीके से ही मूव करता है। जो इसकी विड्थ है उस विड्थ को लेकर अगर हम ब्रेकआउट पॉइंट से ऊपर लगाने लगे तो ये इसके टारगेट्स हैं। ये लाइफ टाइम हाई तक तो है ही, उसके बाद में हो सकता है कि लाइफ टाइम हाई पर पहुंचने में एक छोटा सा यहां से ये वापस से राउंड ले और एक ये पूरा बड़ा सा कप विद हैंडल पैटर्न बनाए, उसके बाद में एक अच्छा खासा बड़ा टारगेट बने। इस तरह की चीजें हमेशा होती हैं और इसी तरीके से टेक्निकल चार्ट पैटर्न्स बनते भी हैं। हम एक्सिस बैंक की बात करने लगे तो एक्सिस बैंक में भी यहां पर एक ब्यूटीफुल चार्ट पैटर्न बना हुआ है। This is a proper reverse head and shoulder pattern. I am very bullish on Axis Bank और एक्सिस बैंक के बुलिश होने के फंडामेंटल रीजंस भी हैं, लेकिन टेक्निकल चार्ट पैटर्न की हम यहां पर बात कर रहे हैं। एचडीएफसी बैंक में भी यहां पर सेम है। तो जितने भी यहां पर बैंक्स हैं वो सारे ही बैंक्स सपोर्ट कर रहे हैं इन सब चीजों को। अगर हम मैं यहां पर आपको टेक्निकल चार्ट पैटर्न दिखाने लगूं तो ये कुछ इस तरह का नजर आएगा, यहां से ऐसे ये नजर आता है। ये एक जो स्पाइक यहां पर गैप अप के साथ हुई और वापस से रिवर्स हो गई, ये एक अनसर्टेन इवेंट की वजह से हुआ था, क्योंकि एक खबर आई थी एचडीएफसी बैंक और एचडीएफसी लिमिटेड के मर्ज होने की और ये वापस से फिजल आउट हो गया। तो हम इस स्पाइक को इग्नोर कर सकते हैं और उसके बाद में ये चार्ट पैटर्न इस तरीके से बनता हुआ यहां पर नजर आ रहा है। ये लगातार बहुत सारे इसने रेसिस्टेंस दिखाए हैं और इस बार रेसिस्टेंस नहीं लेगा शायद और वापस से ऊपर निकल जाएगा, क्योंकि जो रिजल्ट्स हैं ऑल रिजल्ट्स आर सुपर्ब। अगर हम एचडीएफसी बैंक के जो अभी रिसेंटली रिजल्ट्स आए भी हैं उसको साथ में एक बार चेक करने लगे सितंबर क्वार्टर के, then net profit is 11,000 crore rupees in comparison of 9,000 crore rupees. This is almost 25% growth in net profitability और यहां पर रेवेन्यू भी हाईएस्ट एवर है। These are amazing results. तो सारी चीजें यहां पर अगर हम देखने लगे तो सुपर्ब हैं। bank nifty को लेकर मैं बुलिश हूं। इनमें जो अंडरलाइंग मेजर बैंक्स हैं, कोटक महिंद्रा बैंक, एक्सिस बैंक और एचडीएफसी बैंक, मैं इन तीनों को लेकर काफी बुलिश हूं। अगर आपको याद हो, हमेशा जब भी निफ्टी कोई नया हाई बनाती है तो कोई एक मेजर इंडेक्स को निफ्टी को सपोर्ट करने के लिए आगे आना होता है। लास्ट टाइम जो निफ्टी ने नया हाई बनाया था उस टाइम पर आईटी कंपनीज ने सपोर्ट किया था, लेकिन इस बार शायद आईटी कंपनीज निफ्टी को नए हाई में और नई रैली में सपोर्ट नहीं करेंगी। This time private sector banks इस रैली में यहाँ पर निफ्टी को सपोर्ट करेंगे और bank Nifty में यहाँ पर एक अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी है और इन तीनों बैंकों में भी अच्छी अपॉर्चुनिटी है। एक और क्वेश्चन माइंड में आ सकता है, विवेक भाई जब आप bank Nifty की बात करें तो bank Nifty में आप फ्यूचर एंड ऑप्शन को तो मना करते हो, तो यहाँ पर Bank Nifty से कैसे कमाया जाए? तो Bank Nifty में कमाने का तरीका बैंक बीज भी होता है और बैंक बीज के लिए अगर आप यहाँ पर चार्ट पैटर्न देख सकते हो तो मैं आपको बताता हूं, बैंक बीज एक ईटीएफ है Bank Nifty का और उसको हम जैसे हम शेयर मार्केट में मीन्स अपने अकाउंट में शेयर्स परचेज करते हैं उसी तरीके से हम बैंक बीज परचेज कर सकते हैं और बैंक बीज यहां पर 407 रुपीस का चल रहा है। तो ये फोर अगर यहां से 50% की ग्रोथ आती है तो ये 407 के बदले यहां पर सिक्स हंड्रेड सिक्स हंड्रेड का पहुंच जाएगा। तो सेम ही है, एग्जैक्टली सेम तरीके से चलता है। This is a replication of bank Nifty. जैसे जैसे bank Nifty ग्रो करेगा वैसे वैसे ही यहां पर बैंक बीज यहां पर ग्रो करेगा। इसको खरीदने का सिंपल सा तरीका है, जैसे शेयर्स परचेज करते हैं ऐसे ही बैंक बीज को हम परचेज कर सकते हैं। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना है। और यहां पर जितने भी अफवाहें होती हैं कि रिसेशन आएगा, ये होगा, वो होगा, बहुत सारी बातें दुनिया भर की होती हैं, उनको नहीं देखना है। हमने चार्ट पैटर्न को देखना है, हमने यहाँ पर नंबर्स को देखना है, कंपनीज जो रिजल्ट्स पोस्ट कर रही हैं उनको समझना है, उनके बेस पर ट्रेड करना है। अफवाहों के चक्कर में आज तक कोई अमीर नहीं बना। जितने भी लोग स्टॉक मार्केट में ट्रेड कर कर मल्टी मिलियनियर और बिलियनर्स बने हैं, वो लोगों की बातों को सुनकर नहीं बने, वो खुद को यहाँ पर खुद से एनालिसिस करके बने हैं। लोगों से तो उन्होंने अपने टीचर से सीखा है। यहाँ सीखना इंपॉर्टेंट है। सीखने के लिए जैसे मैं हमेशा कहता हूं कि जितनी भी नॉलेज है मैं यूट्यूब पर आकर फ्री में देता हूं, इसका कोई चार्ज नहीं है, यहाँ कोई सब्सक्रिप्शन चार्जेस नहीं है, आप यहां से सीख सकते हो। यहाँ पर 500 प्लस वीडियोस हैं, नोट्स बनाओ, देखो, सीखो, दोस्तों के साथ शेयर करो। और अगर आपको लगता है कि बहुत ज्यादा टाइम लगेगा तो जो मेरी ऑनलाइन personalised classes होती हैं आप उनको ज्वाइन कर सकते हो। आ, नीचे नंबर दिया हुआ है, आप वहां पर बात कर सकते हो। यहां पर सिक्स सेशंस में ऑलमोस्ट जितनी भी इंपॉर्टेंट नॉलेज है स्टॉक मार्केट में पैसा कमाने के लिए वो सारी डिलीवर होती है। और यहां पर सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है, दोस्तों को शेयर करना नहीं भूलना है, हमें अपने कर्तव्यों को पूरा करना है दोस्तों के साथ शेयर करके, जैसे मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। तो कल फिर मिलेंगे एक वीडियो के साथ, तब तक जय हिंद।